नमस्कार दोस्तों, एनटीए नेट के रिगार्डिंग हम पढ़ रहे थे। आज दो तीन फिलोसफर को एक साथ पढ़ने की हम कोशिश करेंगे। पहला आज का जो आपका टॉपिक है उसका नाम है अर्थक्रियावाद। यहाँ पर बहुत बार बच्चे इसको गलत पढ़ लेते हैं या फिर कई किताबों में मैंने देखा अथोक्रियावाद। हो सकता है आपको प्रोनाउंसिएशन इसका इस प्रकार से हो, बट जो बेसिक मीनिंग है, बेसिक रिलेवेंस है, वो इस शब्द से निकल कर आता है, अर्थक्रियावाद। इंग्लिश में कहें pragmatism. मतलब क्या है? अर्थ प्लस क्रिया, मीनिंग प्लस एक्शन। मोटिव इतना सा ही है। philosophy के वर्ल्ड में, अगर philosophy के जगत में हम इस शब्द को पढ़ने की कोशिश करें, इस स्टेटमेंट को पढ़ने की कोशिश करें कि भैया अर्थ क्रिया का मतलब क्या है, तो इसका मतलब सीधा सा यही निकलता है, एक्शन और मीनिंग, कि आप हर वो एक्शन करें, आप हर वो क्रिया करें जिसका कोई ना कोई सही या फिर मेरे जीवन के लिए महत्वपूर्ण या फिर मेरे जीवन के लिए उसका कोई एक बेहतर अर्थ हो, वही क्रिया मेरे लिए अच्छी है। कहने का तात्पर्य, आप कोई भी एक्शन अगर कर रहे हैं तो उसका मीनिंग होना जरूरी है। अगर मैं जनरल बात करूं तो कोई भी एक्शन अगर आप कर रहे हैं, कोई भी एक्टिविटी अगर आप कर रहे हैं, फॉर एग्जाम्पल अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो ये आपका एक्शन हो गया, तो उसका अर्थ होना चाहिए क्यों आप क्यों पढ़ाई कर रहे हैं। सर मुझे ऐसा ऐसा करना है, ठीक है। जब तक मीनिंग नहीं है तब तक जो क्रिया है वो इज इक्वल टू जीरो है। इसको हम इस तरीके से भी पढ़ सकते हैं। philosophy के बहुत सारे थ्योरीज हैं, philosophy की बहुत सारे सिद्धांत हैं, लेकिन मजेदारी वाली बात यह है कि वो केवल सिद्धांत हैं, जस्ट अ हाइपोथेसिस, केवल एक अवधारणा है। मैं अगर उसे डेली लाइफ में उतारने की कोशिश करूं तो मैं सफल नहीं हो पाऊंगा।
तो वही सिद्धांत वही सिद्धांत वास्तव में अर्थपूर्ण, मीनिंगफुल होगा जो कि क्रिया के अंदर, एक्शन के अंदर उतारा जा सके। सिंपल। वही सिद्धांत महत्वपूर्ण, यूजफुल, मीनिंगफुल होगा जिसे मैं एक्शन में उतार सकता हूं, अदरवाइज सॉरी। दो साइंटिस्ट या दो व्यक्तियों का एग्जांपल देता हूं। एक तरफ है एडिसन और एक तरफ आप कोई भी एक्स साइंटिस्ट मान लीजिए। ये साइंटिस्ट जो है इसने हजारों थ्योरियां दी है, हजारों हजारों हाइपोथेसिस है इसके पास, हजारों परिकल्पनाएं हैं इसके पास। बहुत बड़ा philosophy, बहुत बड़ा साइंटिस्ट है थॉमस एल्वा एडिसन। इसने एक सिद्धांत दिया, बल्ब, बात खत्म। ये वो सिद्धांत है जो मैं अपनी डेली लाइफ में उतारता हूं, एडिसन। तो अगर pragmatism के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो एडिसन रियल साइंटिस्ट हैं, एडिसन की थ्योरी रियल थ्योरीज है, एडिसन की थ्योरी एक्सेप्टेबल थ्योरीज है। फाइनली एडिसन एक प्रैग्मेटिक फिलोसफर या प्रैग्मेटिक साइंटिस्ट है। इनकी हर एक क्रिया का कोई ना कोई अर्थ है और इनकी हर एक अर्थ का कोई ना कोई क्रिया होती है। बात खत्म। ये है pragmatism. कुछ फिलोसफर हैं इसके, पहले इस क्वेश्चंस के डिस्कस कर लेता हूं। इसमें से क्वेश्चंस ज्यादा नहीं आते हैं, पहली बात तो इस पार्ट से क्वेश्चंस बहुत ही कम बनते हैं, इस बात को दिमाग में रखिएगा। अगर एनटीए यहां से प्रश्न निकालने की कोशिश करेगा तो बताता हूं कहां कहां से कर सकता है। पहली बात, बेसिक मीनिंग पूछ सकता है, अर्थ क्या होता है pragmatism का समझा दीजिए बस। ये प्रश्न एक। दूसरा प्रश्न, मैच द फॉलोइंग। तो इसके लिए मैं आपको इनकी जो philosophy की बुक्स है, इन लोगों ने जो बुक्स लिखी है वो मैं एक बार आपको एक पीडीएफ भेज दूंगा। मैं लिख लेता हूं, ये मैं आपको पीडीएफ भेज दूंगा, ठीक है। तो इसका पीडीएफ भेज दूंगा, तो मैच द फॉलोइंग कर लीजिएगा, इसमें से किसके फिलोसफर की कौन सी बुक थी, बस। इसके अलावा बुक्स के साथ साथ मैं आपको इसकी थ्योरीज भी भेज दूंगा, तो जिसको भी आप पढ़ लीजिएगा, ठीक है।
James, Cadbury James नहीं, विलियम जेम्स। छोटा सा फिलोसफर, छोटी सी philosophy, विलियम जेम्स की बात करते हैं। दो ही philosophy दी, मतलब दो ही सिलेबस में है, वैसे तो बहुत सारी दी होगी। जो ट्रुथ है, जो सत्य है और जो मीनिंग है, जो अर्थ है, उसका प्रैग्मेटिक थ्योरी क्या हो सकता है, उसका क्रियावादी सिद्धांत क्या हो सकता है, ये इसका बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट था और आप इसको समझ भी सकते हैं कैसे। भैया सत्य क्या है, तो अगर आप प्रैग्मेटिक थ्योरी को माइंड में रखेंगे तो आप कहेंगे सर सत्य का मतलब तो ये हो गया कि जिसको मैं एग्जामिन या डेली लाइफ में यूज करके देख सकूं, प्रैक्टिकली देख सकूं, वह सत्य होगा। बिल्कुल, वेरी गुड। तो अर्थ का मतलब क्या हुआ सर? वही चीज अर्थहीन है जिसको मैं यूज नहीं कर सकता और वही चीज अर्थवादी है जिसका मैं उपयोग कर सकता हूं। ये भी सही बात है। कहने का तात्पर्य, विलियम जेम्स को समस्या क्या थी? विलियम जेम्स के सामने सबसे बड़ी समस्या ये थी कि जो सत्य का जो सिद्धांत है, इससे पहले सत्य का जो सिद्धांत चलता था वो चलता था कॉरेस्पॉन्डेंस थ्योरी ऑफ ट्रूथ, संवादित सिद्धांत, सत्य का संवादित सिद्धांत, the correspondence theory of truth. ये सिद्धांत पहले चला करता था। कॉरेस्पॉन्डेंस थ्योरी का बेसिक अगर मैं मीनिंग बताऊं, ये सत्य को लिमिटेड कर देता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। विलियम जेम्स का यह कहना था कि जो कॉरेस्पॉन्डेंस या संवादिता का जो सिद्धांत है वो सत्य को सीमित कर देता है। सत्य को सीमित कर देता है का मतलब क्या हुआ? ये ज्ञान, सत्ता, सत्य, ठीक है, जो भी आप कहते हैं इसको, ठीक है, इनको बाह्य जगत के साथ रिलेट करके देखने की कोशिश नहीं करता। ये इसकी अगर मैं कोर समझाने की कोशिश करूं, एक बार देखिएगा कॉरेस्पॉन्डेंस थ्योरी का कमी कहां थी और विलियम जेम्स को कहां इस आपत्ति हुई। ये लोग कहते हैं कि जो नॉलेज है, जो ज्ञान है, ठीक है, वो ना ही तो सत्य पर निर्भर करता है ना ही सत्ता पर। मतलब जो ज्ञान है ना ही तो वो ट्रुथ के ऊपर बेस्ड है ना ही वो किसी भी ऑब्जेक्ट के ऊपर या किसी के एग्जिस्टेंस के ऊपर। नॉलेज मीन्स नॉलेज, ये संवादित है। क्यों? क्योंकि इनका ये मानना था ज्ञान सत्य या असत्य नहीं होता है, ज्ञान केवल ज्ञान होता है। मुझे बरसात का ज्ञान होता है, मुझे एलर्जी है बारिश से तो क्या हुआ, मुझे बरसात का ज्ञान फिर भी होगा। अंधेरा है, मुझे डर लगता है लेकिन अंधेरा तो है। मुझे अचानक से लगा कि कोई भूत साइड में जा रहा है, भूत का अस्तित्व नहीं होता लेकिन मुझे ज्ञान हुआ है, सिंपल। तो संवादित सिद्धांत ये कहता था कि जो ज्ञान है वो सत्य पर निर्भर नहीं होता या ज्ञान सत्य नहीं होता। ज्ञान कभी ऐसे नहीं होगा कि देखो मैं सत्य हूं अब तो मुझे एक्सेप्ट कर लो और अभी मैं असत्य हूं अभी मुझे इग्नोर कर दो। ज्ञान तो ज्ञान होगा। गाड़ी का ज्ञान चलाना नहीं आता, गाड़ी का ज्ञान, गाड़ी का ज्ञान होगा। मेरे पास नहीं है तो क्या हुआ, गाड़ी तो फिर भी ज्ञान देगी अपना कि वो गाड़ी है क्योंकि वो ऑब्जेक्ट है। तो पहली बात, ना ही तो ये सत्य को मानते हैं ना ही ये सत्ता को मानते हैं। ये कहते हैं कि ज्ञान सत्ता पर भी निर्भर नहीं है, कोई भी सत्ता सामने से आ जाएगी उसका ज्ञान हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि गाड़ी है तो कार का ही ज्ञान होगा, बाइक का ज्ञान नहीं होगा। कॉरेस्पॉन्डेंस थ्योरी का एक कहना था ज्ञान सर्वोपरि है, ज्ञान सबसे बड़ा है। ज्ञान को फर्क नहीं पड़ता कि वो सत्य है या असत्य है। सत्य और असत्य आप उसे अपने अकॉर्डिंग बनाते हैं, सही और गलत आप उसे बनाते हैं। आप कहते हैं सर हत्या करना गलत है, अच्छा तो ये फिर जो आतंकवादियों को मारा जाता है, अरे सर ये तो बहुत अच्छी बात है, क्यों? सर वो आतंकवादी है। नहीं नहीं, अभी आपने कहा था हत्या करना गलत है। नहीं सर, मैंने कहा था कि निर्दोषों की हत्या करना गलत है। अच्छा, फॉर एग्जाम्पल, कहने का तात्पर्य दोनों तरफ हत्याएं हो रही है, लेकिन अगर एक आतंकवादी हत्या करता है तो वो गलत है क्योंकि वो मानवता के खिलाफ है, वो देश के खिलाफ है, वो शांति के खिलाफ है। और अगर मैं उन्हें मारता हूं क्योंकि मैं एक पुलिस या एक आर्मी के अंदर हूं तो मैं सही हूं क्योंकि मैं देश की रक्षा कर रहा हूं। है दोनों हत्या, यूनिवर्सली देखा जाए तो दोनों हत्या हैं, लेकिन अगर ग्राउंड पे देखा जाए तो एक अच्छे काम के लिए किया जा रहा है, एक बुरे काम के लिए किया जा रहा है। तो सत्य का संवादित सिद्धांत ये समझाता है कि सत्य और असत्य, सही गलत, <clears throat> इसका निर्धारण आप करते हैं। ज्ञान न्यूट्रल होता है, ज्ञान जीरो पे काम करता है। ये स्टेटमेंट ऐसे थे जिस पर विलियम जेम्स को आपत्ति थी। विलियम जेम्स का कहना था अगर ऐसा मैं मानूं तो ज्ञान का तो कभी विकास ही नहीं हो पाएगा। अब मुझे नहीं पता विलियम जेम्स ने क्यों सोचा ऐसा। विलियम जेम्स का यह मानना था कि ज्ञान का कभी विकास नहीं हो पाएगा।
ठीक है, तो ज्ञान सत्य ही होता है, ज्ञान असत्य ही होता है, ज्ञान सत्ता पर भी निर्भर करता है, ज्ञान सत्ता पर निर्भर नहीं भी करता है। इट मीन्स ज्ञान का अकेले का कोई औचित्य नहीं है। ये विलियम जेम्स का मानना था कि ज्ञान अकेले का औचित्य होना बहुत मुश्किल है। जैसे आप जा रहे हैं, आपको रास्ते में पानी दिखाई दिया, लेकिन वो पानी नहीं थी, पानी नहीं था, वो मृग मरीचिका थी। आप वहां गए तो आपको पता चला कि वो मृग मरीचिका थी, तो इसका मतलब जो पहले देखा था दस मिनट पहले वो असत्य था, अभी जो देख रहा हूं वो सत्य है, या फिर जो अभी देख रहा हूं वो असत्य है, जो पहले देख रहा था वो सत्य है, वॉट एवर, बट ज्ञान सत्य और असत्य तो था और ये सत्ता पर निर्भर था। वहां से मुझे रिफ्लेक्ट हो रहा था कि पानी जैसा कुछ है, अभी आकर दिख रहा है पानी जैसा नहीं था, सत्ता पर भी निर्भर करता है। तो ज्ञान काल्पनिक भी हो सकता है, ज्ञान कल्पनाओं में भी चल सकता है। तो ऐसा नहीं है कि ज्ञान सत्ता और सत्य पर निर्भर नहीं होता। बेसिक मीनिंग यही था कि जो ज्ञान है वो अर्थ, मीनिंग और सत्ता या सत्य पर हमेशा निर्भर रहेगा। विलियम जेम्स ने इसकी निर्भरता समझाई। विलियम जेम्स ने कहा कि यह निर्भर होकर चलता है, इसीलिए इसे ज्ञान कहा जाता है। हमें सत्ता का ज्ञान होता है, हमें सत्य का ज्ञान होता है, हमें असत्य का ज्ञान होता है। सत्य वही है जिसे मैं जीवन में उतार सकता हूं और आनंद की प्राप्ति कर सकता हूं। सिंपल। अगर इसी को मैं आगे बढ़ा दूं तो इसका जो रिलीजियस philosophy है, जो इसके धार्मिक दर्शन है, वो भी यही चीज कहते हैं। विलियम जेम्स का धार्मिक दर्शन या जो धर्म दर्शन या धार्मिक अनुभव, रिलीजियस एक्सपीरियंसेस क्या कहते हैं? धर्म वैसे तो बड़ी एक फालतू चीज है। विलियम जेम्स क्या कहता है? धर्म वैसे तो बड़ी फालतू चीज है, निकृष्ट चीज है, वेस्ट है, यूजलेस है, लेकिन फिर भी लोग उसको अपनाकर बड़े आनंदित होते हैं, तो कहीं ना कहीं धर्म सत्य है। वैसे तो बेकार है क्योंकि हम इसे सिद्ध नहीं कर सकते, ईश्वर को मैं नहीं देख सकता, लेकिन फिर भी लोग इसकी कल्पना करके बड़े आनंदित होते हैं, तो इसका मतलब धर्म सत्य है। किनके लिए? सभी के लिए नहीं। जो इसको अपनाकर आनंद की अनुभूति करता है उसके लिए ये सत्य है, जो नहीं करता उसके लिए असत्य है। सिंपल। तो कहना था ज्ञान या तो सत्य होता है या असत्य होता है, लेकिन ज्ञान सत्य और असत्य होगा ही होगा। बात खत्म। ऐसा नहीं होता कि ज्ञान न्यूट्रल होगा। न्यूट्रल चीजों को हम एक्सेप्ट कैसे करेंगे? जिसका अर्थ ही नहीं है उसको हम स्वीकार कैसे करेंगे? विलियम जेम्स, अब इसी एग्जाम्पल को मैं घुमाता हूं फिर से। आतंकवादी वाला और फौजी फौजी वाला मैंने आपको एग्जाम्पल दिया। आतंकवादी के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं देखूं तो उसको हमेशा ही पता रहता है कि वो गलत कर रहा है, उसके लिए मृत्यु एक असत्य है, वो गलत कर रहा है, उसको पता है इस चीज का, एहसास है उसे इस चीज का। लेकिन एक फौजी जब ये काम करता है तो उसे पता है मैं गलत नहीं कर रहा हूं, मैं सही कर रहा हूं।
उसे इस चीज का गर्व है कि मैं सही कर रहा हूं। आतंकवादी को इस चीज का डर है क्योंकि वो गलत कर रहा है। तो ज्ञान सत्य और असत्य की कसौटी पर ही खरा होता है, या सत्य और असत्य की कसौटी पर ही देखा जाता है। इंडिविजुअल ज्ञान जैसा कुछ नहीं होता या बिना ज्ञान जैसा कुछ नहीं होता। आपकी स्क्रीन के बीच में, हाँ चलिए आगे देखते हैं। स्क्रीन बड़ी कर लेता हूँ, रुकिए। ठीक है, देखिएगा ये हो गया। दूसरा है आपका John, sorry John Dewey. John Dewey की अगर मैं कहूं फिर से वही दो philosophy, पहला कंसेप्ट ऑफ ट्रुथ, सत्य की अवधारणा, और दूसरा कॉमन फेथ। एक सेकंड, मैं कहां गायब हो गया? ठीक है, कंसेप्ट ऑफ ट्रुथ, सत्य क्या है, सेम चीज जो आपके जेम्स ने कही है वही बात आपका डीवी भी कहेगा, कंसेप्ट ऑफ ट्रुथ। अब इसको अगर philosophy के पॉइंट ऑफ व्यू से कहें तो कुछ लोग कहेंगे कि सत्य के ऊपर जो विलियम जेम्स का दीवानापन है वो बहुत ऊपर है, डीवी थोड़ा सा उससे कम सत्य के साथ जाने वाला व्यक्ति लगता है। क्यों? क्योंकि आपका जो डीवी है वो केवल एक सिद्धांत की बात नहीं कर रहा। अगर मैं एक पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं तो वो केवल सत्य को केवल सत्य को बात नहीं कर रहा, वो कह रहा है कि सत्य को मैं जीवन में उतार सकता हूं, सत्य से मैं आत्म सुधार कर सकता हूं, सत्य से मैं सांस्कृतिक सुधार कर सकता हूं, इससे मैं समय का सुधार कर सकता हूं, इससे मैं समाज का सुधार कर सकता हूं, वॉट एवर। बात कहने का तात्पर्य यह है, वही चीज सत्य होगी जो परीक्षण के आधार पर जांची जा सकती है, वही चीज सत्य होगी जिसको मैं पढ़ सकता हूं, वही चीज सत्य होगी जिसको मैं जीवन में उतार सकता हूं। ठीक है, तो ये आपका जॉन डीवी का सत्य का सिद्धांत था। अगर इसको मैं थोड़ा सा और एक्सप्लेन करूं तो देखिएगा एक बार, स्क्रीन क्या दिक्कत कर रहा है।
स्क्रीन चलिए चलिए कोई बात नहीं, ऐसा देख लीजिए, चलिए छोड़िए, कोई बात नहीं। आप सिर्फ इतना सा ध्यान रखिए कि जो अर्थक्रियावाद है, जो pragmatism है, उसका सिर्फ एक जो मोटिव निकल कर आता है वो ये आता है, सत्य को जीवन में कैसे उतारा जाए, सत्य को जीवन में कैसे पढ़ा जाए, सत्य को जीवन में कैसे समझा जाए, ये इसका मतलब है। सत्य का प्रयोग इसका अर्थ है, सत्य का प्रयोग इसका मतलब है। ठीक है, इस बात को हमेशा अपने दिमाग में रखिएगा। अब इन लोगों का तात्पर्य इतना सा ही था। चाहे मैं अगर जॉन डीवी की बात करूं तो डीवी ने जो सिद्धांत दिया, डीवी ने जो विचार दिए, तो डीवी के विचार भी यही कहते हैं, सत्य वही होगा जिस पर बार-बार परीक्षण किया जाए, उसके बाद भी वो अपरिवर्तित रहे। पहली बात तो ये, ठीक है, अपरिवर्तित रहे। दूसरा, अगर उसमें कोई परिवर्तन आता है तो उसको स्वीकार किया जाए और उस पर फिर से प्रयोग किया जाए, फिर से एक्सपेरिमेंट किया जाए, फिर से प्रयोग किया जाए। केवल वो सत्य है ऐसा मानकर उसे स्वीकार कभी मत कर लेना। उस पर बार-बार चर्चा होनी चाहिए, बार-बार डिस्कशन होना चाहिए। William James sorry John Dewey कहता था कि सत्य वही हो सकता है जो हमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण देता हो। सत्य वही हो सकता है जो हमें सोचने की पद्धति देता हो, जो हमें सोचने के विचार समझाता हो, जो हमें सोचने पर फोकस करवाता हो, जो हमें विचारों पर फोकस करवाता हो, और लेकिन हमें रूढ़िवादी ना बनाता हो, हमें रूढ़िवादी ना बनाता हो। ठीक है, दूसरा था इसका सर्वनिष्ठ आस्था, यूनिवर्सल फेथ। सर्वनिष्ठ आस्था में कुछ भी नहीं, सिर्फ दो तीन चीज ध्यान रखिएगा। क्या क्या? पहला, ये तीन चीजों के ऊपर काम करेगा इस पूरी बुक में। फर्स्ट है स्वयं के ऊपर, जिसको हम कहेंगे सेल्फ। दूसरा है ये अन्य के ऊपर काम करेगा, जिसको हम कहते हैं गॉड या ईश्वर, जो मुझसे अलग है, जिसकी सत्ता। और तीसरा डेमोक्रेसी, ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इन तीनों के ऊपर इसने अपनी पुस्तक के अंदर इन तीनों को समझाने की कोशिश की। ठीक है, तो सर्वनिष्ठ आस्था है, उसके तीन सिद्धांत हैं या उसके तीन थ्योरी है। पहली है उसका धर्म, जिसको हम कहते हैं सेल्फ।
दूसरा है उसका भगवान जिसको हम कहते हैं गॉड, और तीसरी है उसकी डेमोक्रेसी। ठीक है, डेमोक्रेसी का मतलब अगर आप कहेंगे सर डेमोक्रेसी तो एक अलग कंसेप्ट हो गया, तो इनका मतलब इतना सा था, जब ये डेमोक्रेसी की बात करता है तो ये समाज की बात करता है, जब ये समाज की बात करता है तो ये संगठन की बात करता है, उन्हें एक साथ खड़े होने की बात करता है। ठीक है, यहाँ पर तीनों के द्वारा इन्होंने कहा कि आस्था वही हो सकती है, सर्वनिष्ठ यूनिवर्सल विश्वास क्या होगा, जिसको मैं मानता हूं, जिसके केंद्र में एक ऐसा ऑब्जेक्ट हो जिसके ऊपर मैं विश्वास कर सकूं, और ये विश्वास केवल ऐसा ना हो कि मैं विश्वास करता हूं, क्योंकि ये यूनिवर्सल है तो मेरा पूरा समाज भी उस पर विश्वास करना चाहिए। इसको आप इस तरीके से समझिएगा। हिंदू धर्म, ठीक है, हालांकि मैं ये नहीं कह रहा हूं कि डीवी ने एक धर्म की बात कही, मैं जस्ट आपको एग्जांपल समझा रहा हूं। हिंदू धर्म पहला, मैं विश्वास करता हूं, ये मेरा धर्म है। दूसरा, मैं ईश्वर में, मूर्ति पूजा में विश्वास करता हूं, और आपको पता है मेरा समाज भी इसी पर विश्वास करता है। इसका मतलब ये सर्वनिष्ठ आस्था है। मेरे समाज का अधिकतम वर्ग मेरे हिंदू धर्म पर विश्वास करता है। समझ गए बात को? कहने का तात्पर्य, इनकी जो विचारधारा है, इनकी जो दृष्टिकोण है, ये मानवतावादी है, ये अस्तित्ववादी है, ये केवल रूढ़िवादी धर्म नहीं है। कहने का तात्पर्य, पहला जो टॉपिक है, जब मैं मेरी बात करता हूं, मैं हूं, मेरा अस्तित्व है, मेरा धर्म है, तो ये कहते हैं कोई भी धर्म तब तक नहीं पैदा हो सकता जब तक कि मैं सबसे पहले खुद पर विश्वास ना करूं। ये आपका अस्तित्ववाद विचारधारा हो गया। ठीक है, पहले खुद पर विश्वास करना होगा। खुद पर विश्वास करने के बाद दूसरा, ईश्वर पर विश्वास, दूसरों पर भी विश्वास करना जरूरी है। अगर दूसरों पर विश्वास नहीं करेंगे तब तक आप विचारधारा को मजबूत नहीं कर सकते हैं, इस बात को ध्यान रखिएगा। और तीसरा, जिस पर मैं विश्वास कर रहा हूं उस पर मेरा समाज भी विश्वास करे तो ही मैं इसे सर्वनिष्ठ आस्था कह सकता हूं, वरना मैं इसे सर्वनिष्ठ आस्था नहीं कह सकता। ये इनका बेसिक सिद्धांत था। ठीक है, इमेज कहाँ है?
चलिए जितना आ रहा है उतना ही ठीक है। तो कहने का तात्पर्य ये आपका जो philosophy है इन दोनों का, वो कहने का तात्पर्य क्या है, उसका उसका मीनिंग क्या है, एक बार फिर से देखने की कोशिश कीजिएगा। इनमें देखना क्या है, इनमें पढ़ना क्या है। अर्थक्रियावाद, pragmatism जिसको हम कह रहे हैं, पहली बात इनके अंदर कॉमन चीज सत्य की बात करते हैं। सत्य का मतलब क्या है, जिसको मैं प्रैक्टिकली अपनी लाइफ में उतार सकूं, जिसका कोई अर्थ भी निकलता हो, वही सत्य होगा। क्या धर्म भी सत्य है? हाँ, धर्म भी सत्य है, क्योंकि उससे आनंद की अनुभूति होती है। <coughs> क्या धर्म पर सभी लोग विश्वास कर सकते हैं? हाँ, सर्वनिष्ठ आस्था में हमें डीवी ने बताया कि इस पर विश्वास किया जा सकता है। क्या डीवी एक साधारण धर्म की स्थापना करना चाहता है? नहीं, डीवी किसी भी धर्म की स्थापना नहीं कर रहा। डीवी का धर्म जो है वो मानवतावादी है, अस्तित्ववादी है, वो साधारण धर्म की बात कभी नहीं कर रहा। अर्थक्रियावाद का सिद्धांत क्या है कि भैया वही क्रिया सत्य है जिसका कोई अर्थ निकलता हो, और वही अर्थ सत्य है जिसको क्रिया के अंदर उतारा जा सके। यह है आपके अर्थक्रियावाद का सिद्धांत। ठीक है, तो ये इसके अंदर आपके दो से तीन फिलोसफर और हैं। अभी जो दो फिलोसफर मैंने पढ़ाए हैं इनके अंदर से प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं, ये ध्यान रखिएगा। बहुत क्रम कम प्रश्न पूछे जाते हैं, ये भी ध्यान रखिएगा। बाकी दूसरी बात, मार्च के एंड तक मैं आपका कंटेम्प्रेरी वेस्टर्न पूरा कंप्लीट करवा दूंगा। दूसरी बात, आप लोग वीडियो नहीं देख रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। तीसरी बात बस यही है। धन्यवाद।